नमस्कार स्वागत है आप सभी का एक पार फिर से हमारे चैनल में दोस्तों आज 1.2 करोड केंदर करमचारी को मिलेगी खुसकबरी 2 लाग से जादा आएगा वेतन जानेंगे कैसे जी हाँ देश के 1.2 करोड केंदर करमचारी और पैंसनर्स के लिए आज का दिन यानि 7 जुलाई बेहत खास रहने वाला है ऐसा इसलिए क्योंकि आज कैबिनेट बैठक होने वाली है महंगाई भत्ते और महंगाई राहत पर कैबिनेट की आखरी मुहर आज लग सकती है डिये और डियार के अलामा जुलाई और अगस्त दो महिने के एरियर पर भी फैसला हो सकता है अगर ऐसा होता है तो केंदर सरकार के करमचारियों की सितंबर की सेलरी बंपर बढ़ोतरी होगी कल यानि 7 जुलाई को परधान मंतरी नरेद मोदी की अध्यक्षता में केंदरिय मंतरी मंदल की बैठक होनी थी मेडिय रिपोर्ट की मारे तो इस बैठक में केंदर करमचारी के डिये पर चर्चा हो सकती है इससे पहले 26 जुन को केबिनेट सेक्रेटरी के अध्यक्षता में वित मंतराले और नैसनल काउंसिल ओफ जॉइंट कंसलिटेटिव मसीनरी और अधिकारियों की मीटिंग हुई थी जिसमें सितंबर में डिये देने की बात की गई है, कल केबिनेट बैठक में इस पर मुहर लग सकती है नैसनल काउंसिल ओफ जॉइंट कंसलिटेटिव मसीनरी केंदर सरकार के करमचारीयों के डिये की तीन किस्ते मिलनी बाकी है कोरोना महामारी के कारण सरकार ने डिये फ्रीच कर रखा था साथी पूर करमचारियों के DR की किस्तों का भुकतान भी नहीं हुआ करमचारियों और पैंसनर का 1 जनवरी 2020, 1 जुलाई 2020 और 1 जनवरी 2021 का DA और DR पैंडिंग है सातों वेतन आयोग के तहथ सेलरी के लिए मान लिजिए कि करमचारी की बेसिक सेलरी 20,000 रुपे है तो उसका मास्टिक डिये 20,000 का 28 परतिसत तक बढ़ जाएगा इसका मतलब है कि मास्टिक डिये में व्रिधी 20,000 रुपे का 11 परतिसत यानि कुल 2200 रुपे होगी इसी तरह केंदर सरकार के अन्य करमचारियों जिनकी 7th पे कमिस्नर में मैट्रिक्स में अलग-अलग मासिक मूल वेतन हैं वो आज जांच सकते हैं कि डिये बहाली के बाद उनका वेतन कितना बढ़ जाएगा तो साफ है दोस्तों कि आज करमचारियों को एक बड़ी खुस खबरी मिलने वाली है जिससे करमचारी काफी उस्साहित हैं तो यही था वीडियो में वीडियो को लाइक करना इसे सेर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना धन्यवाद